Hello kids, how are you all? Hope you all are fine and safe at your home. So kids, हमने लास्ट लेक्चर में जो यूनिट नंबर थ्री है Birthday Gift Boat, हमने उसमें क्या देखा? जिया की स्टोरी देखी, राइट? जिया के डैडी ने जिया को as a birthday gift boat दिया था, एक छोटा सा खिलौने का बोट दिया था। आपको भी आपके बर्थडे में डैडी, मम्मा, देन आपके फैमिली मेम्बर्स जो है अंकल, आंटी, ग्रैंड पेरेंट्स, वो सब आपको गिफ्ट्स देते हैं। वैसे ही यहाँ जिया के पापा ने जिया को एक अच्छा सा बोट गिफ्ट में दिया था। देन वो बोट उससे बहुत पसंद आया था, पर उसके फ्रेंड को उसने मना कर दिया था। पता है आपको? पता है ना कि जब उसका फ्रेंड उसको जब बोट मिली तो उसने उसके फ्रेंड को बुलाया, ध्रुव को। फिर ध्रुव आया तो ध्रुव को पूछा कि ध्रुव ने पूछा कि क्या मैं आप तेरी बोट से खेल सकता हूँ? तो उसने मना कर दिया, नो तुम। तो फिर ध्रुव को हर्ट हुआ और फिर वो घर पे चला गया और फिर वो कभी आया ही नहीं। फिर और जिया है उसने भी कोई केयर ही नहीं की, बिकॉज उसके पास तो बोट था, तो पूरे दिन बाथटब में बोट चलाती रहती। फिर जब बारिश हुई, बारिश रुक गई, उसके बच्चे सब ना उसके जो पेपर बोट लेकर जा रहे थे बाहर स्ट्रीम में, वो जो बारिश का पानी जो रास्ते में फील हो गया था, भर गया था, वहाँ वो पेपर बोट चलाने जा रहे थे, राइट? तब नीना को भी लगा कि मैं भी अपना बोट लेकर जाऊँ। फिर नीना अपना बोट लेकर गई और फिर देखा कि उसका बोट तो सबसे जल्दी फास्ट भाग रहा है और सबके बोट को पीछे छोड़ गया। तो ऐसे प्राउड फील करने लगे और सबको बताने लगी, सी सी मेरे बोट को देखो, मेरे बोट को देखो। पर कुछ ही समय में उसका बोट टूट गया, एक पत्थर से टकराया, सॉरी पत्थर नहीं, एक लकड़ी से टकराया और वो टूट गया और फिर वो रोने लगी। इससे आपको क्या सीख मिलती है पता है बच्चों, कि आपके पास कोई चीज़ है तो उसका आप ना इतना आप वो मत करो, इतना खुश मत हो जाओ, इतना सबको ऐसा मत बोलो देखो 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 मेरी सबसे अच्छी है। सभी की चीज़ अच्छी होती है, आपकी भी अच्छी है, उनकी भी अच्छी है, बट आपको कभी इतना प्राउड से प्राउड से बोलो, पर आपको ऐसे दूसरों की मजाक नहीं, वो दूसरे की बोट की जो है मजाक उड़ा रही थी बिकॉज उसका बोट सबसे बेस्ट था। सो ऐसे आपको कभी करना नहीं चाहिए। आपकी जैसी चीज़ अच्छी है ऐसे ही सबकी चीज़ अच्छी है। फिर देखा ना आपने, इतना प्राउड फील कर रही थी और फिर उसका क्या हुआ, बोट टूट गया और फिर वो रोने लगी। फिर उसका फ्रेंड जो है ध्रुव, उसको भी उसके पापा ने बोट खरीद दिया था वैसा ही, पर ध्रुव तो अच्छा बच्चा था, उसने नीना को उसका बोट से खेलने को दिया, भले ही नीना ने उसको मना कर दिया था, बट ध्रुव अच्छा बच्चा था। तो ध्रुव ने क्या किया, ध्रुव ने नीना को बोट दे दी और फिर वो दोनों उससे खेलने लगे। ओके, और फिर वो फिर से फ्रेंड्स बन गए।
Okay, फिर उस स्टोरी ख़त्म होने के बाद मैंने पैराग्राफ वाइज आपको एक एक आपको litho में लिखाया था, राइट। एक पैराग्राफ में टेक्स्ट बुक में से आपको एक्सप्लेन कर रही थी और फिर उसके ही बाद आपको मैं litho में लिखा रही थी, राइट। सो हमने क्वेश्चन आंसर्स तो litho में जो थे question answer MCQ related to paragraph, okay, paragraph जो थे वो कंप्लीट कर लिया। Now we will move to another topic in your litho, that is present continuous tense. Now we are going to learn about present continuous tense. Now what is present continuous tense? Present continuous tense मतलब प्रेजेंट मतलब आपको पता है कि अभी कुछ मैंने चीज़ स्टार्ट की उसे कहते हैं प्रेजेंट। अभी मैंने किया, right now I am, right now I am explaining you, that means it is present. But मैंने अभी एक्सप्लेनेशन चालू किया है, कब तक चलेगा वो हमें पता नहीं है। That means कोई भी चीज़ आप अभी स्टार्ट करते हो और आपको पता नहीं होता कि कब तक वो चलेगा, उसे हम क्या कहते हैं? Present continuous tense. आपने अभी स्टार्ट किया पर आप कब ख़त्म करोगे वो आपको पता नहीं है। ओके, उसके कुछ रूल्स है, कुछ लिखने का, कुछ उसमें ऐड होता है लिखने में, वो मैं आपको जैसे हम करेंगे वो दिखाऊंगी। ओके, देखो सिंपल प्रेजेंट टेंस, देखो मैं अभी एक्सप्लेन कर रही हूँ तो मैं क्या बोलूँगी, I explain. Okay, मैं एक्सप्लेन कर, करती हूँ, लाइक this, I explain, मैं समझाती हूँ, लाइक this, मैं समझाती हूँ, वेट। और अगर मैं आपको ऐसा बोलूँ मैं समझा रही हूँ, means I am explaining you, I N G add किया मैंने। एक्सप्लेन देखो E X P L I N explain होता है, E X P L A I N explain होता है, but E X P L A N I N G explaining, मैंने I N G add किया। एक्सप्लेन मतलब अभी मैंने समझा दिया, बट एक्सप्लेनिंग मतलब मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करना चालू किया, पर कब तक मैं एक्सप्लेन करूँगी इस ये किसी को नहीं पता है। ओके, वैसे ही देखो प्ले अभी खेल रही हूँ मैं, पर कब तक खेलूंगी पता नहीं, मुझे बोलना हो तो मुझे उसमें I N G add करना होगा। So playing, ride riding, swim swimming, right right, sit sitting, go going, come coming, get getting, like this. हाँ, और इसके लिए आपको और एक रूल याद करना है, that is, ये तो आपको आता ही होगा, आई के साथ हमेशा हम एम यूज करते हैं, he she she he it के लिए हम Sorry, he she it के लिए हम is use करते हैं, और जब किसी का भी नेम्स हो एक पर्सन का तो is use करते हैं। ही she it और किसी का नेम के लिए हम is use करते हैं, और यू वी और दे के लिए हम आर यूज करते हैं। That means I can say that हम सिंगुलर के लिए is use करते हैं और प्लूरल के लिए आर यूज करते हैं। सिंगुलर मतलब ओनली वन, एक ही इंसान या एक ही चीज़ के लिए हम is use करते हैं, और प्लूरल मतलब एक से ज़्यादा। ओके, सो एक से ज़्यादा जब आता है यू वी दे या कोई भी एक से ज़्यादा है तो हम उसके लिए आर यूज़ करते हैं। ओके, और आई के साथ हमेशा एम ही यूज़ करते हैं। आप एग्जाम्पल देखो तो आपको समझ में आ जाएगा। I play in the garden, ये प्रेजेंट टेंस है, मैं गार्डन में खेलता हूँ। Okay, I am playing in the garden, मैं गार्डन में खेल रहा हूँ। अभी मैंने खेलना स्टार्ट किया, अभी कब तक खेलूंगा वो पता नहीं है। आई राइड अ बाइसिकल, मैं बाइसिकल राइड करता हूँ। But I am riding a bicycle, मैं बाइसिकल राइड कर रहा हूँ। अभी मैंने स्टार्ट किया पर कब तक राइड करूँगा वो पता नहीं। I swim in the river, मैं रिवर में स्विम करती हूँ। But I am swimming in the river, अभी मैंने रिवर में स्विम करना स्टार्ट किया, कब तक स्विम करूँगा या करूँगी मुझे नहीं पता है। सो, ये क्या हुआ? कंटिन्यूअस टेंस। जब हम is am, continuous tense का क्या होता है? Is am are plus I N G. Is am, just a minute, is am are plus I N G, उसके पहले प्लस वर्ब आएगा, मतलब वर्ब के साथ आपको I N G add करना है। वर्ब मतलब डूइंग वर्ड। प्ले है तो उसका क्या हो जाएगा? Playing, ride riding, swim swimming, like this. और भी देखो आपको वर्ड्स दिए हैं। फिर यू के साथ आर आएगा, you play in the garden, you are playing in the garden, we are playing in the garden, they are playing in the garden. Then we, uh, you are riding a bicycle, You are riding a bicycle, we are riding a bicycle, we are swimming in the river. They are playing in the garden, they are riding a bicycle, they are swimming in the river. इसमें हमने आर यूज किया, वी, यू, वी, दे, ये क्या है? ये प्लूरल है। यस, ये क्या है? प्लूरल है। सो प्लूरल के लिए हम क्या यूज करते हैं? Are. Then he, she, it के लिए हम इज यूज करते हैं because it is singular. Okay, so he is playing in the garden, he is riding a bicycle, he is, see यहाँ एम है ना, <coughs> एम कट करके इज लिखो। He is swimming in the river, she is playing in the garden, she is riding a bicycle, she is swimming in the river. It is playing in the garden, it is riding a bicycle and it is swimming in the river. Okay, then देखो, to form the present tense using ing, हम ing add करते हैं। Okay, usually we add ing to form a continuous tense. Continuous tense बनाने के लिए हम हमेशा ing का यूज करते हैं। So play, playing, jump, jumping, go, going, sell, selling, pull, pulling. When the verb ends in E, we drop P and add ing. जब भी आपको कोई वर्ब ई से एंड होता हो, जैसे कि S M I L E, तो ई को आपको क्या करना है? S M I L E, E को आपको कट कर देना है और उसके जगह I N G add करना है। S M I L I N G, smiling. Okay, वैसे ही G I V give, G I V I N G giving, C L O S E close, C L O S I N G closing, H I D E hide, H I D I N G hiding, C O M E come, C O M I N G coming, W R I T write, W R I T I N G writing, T A K E take, T A K I N G taking, R I D E ride, R I D I N G riding, R I S E rise, R I S I N G rising. Okay, Then in some verbs we double the last letter and that ing. या सम वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें हम I N G add करते, जो लास्ट में जो वर्ड होता है उसे डबल करके I N G add करते। उसका मैंने आपको रूल्स बताया था इसके पहले कि जब आपको वर्ब प्लस कॉन्सोनेंट दिखे, सॉरी वोवल प्लस कॉन्सोनेंट दिखे, वोवल मतलब A E I O U, consonant मतलब ए ई आई यू के बाद जो भी लेटर्स है उसे कॉन्सोनेंट कहते हैं, राइट। जैसे कि B C D F G, okay. So आपको जब भी पहले आपको वोवल दिया और फिर एट लास्ट, लास्ट में देखना वोवल दिया और फिर कॉन्सोनेंट दिया है, तो कॉन्सोनेंट है वो डबल टाइम रिपीट हो गया। देखो जैसे S I T sit, I है वो वोवल है, टी है वो कॉन्सोनेंट है, सो टी क्या हो जाएगा, डबल टाइम रिपीट हो जाएगा और plus I N G. So S I T, S I double T I N G sitting, C U T cut, C U double T I N G cutting, S H U T shut, S H U double T I N G shutting, H O P hope, H O double P I N G hoping, R U N run, R U double N I N G running, P U T put, P U double T I N G putting, S T O P stop, S T O double P I N G stopping, S K I P skip, S K I double P I N G skipping. Okay, now आपको पता चल गया कि किसको हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस कहते हैं। प्रेजेंट मतलब क्या, अभी जो चीज़ कर रहे हो। कंटिन्यूअस मतलब अभी जो चीज़ आपने स्टार्ट की है वो कब तक चलेगा आपको पता नहीं है। So what we use, present continuous tense. और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस आप जब बोल रहे हो, लिख रहे हो, तो आपको वर्ब के पीछे I N G add करना वो कंपलसरी है। It is compulsory to use I N G after verb. Verb मतलब डूइंग वर्ड, ओके। उसके पीछे आपको I N G add करना है। और इस पर हमने थ्री रूल्स देखे। पहले तो हम कुछ वर्ड्स है जिसमें डायरेक्ट I N G add कर रहे हो, और सेकेंडली जिसमें वर्ब, हाँ, जिसमें ई आता है लास्ट में, ई ड्रॉप करके हम I N G लिख रहे थे। एंड थर्ड जिसमें वोवेल प्लस कॉन्सोनेंट है उसमें कॉन्सोनेंट हम डबल टाइम रिपीट कर रहे हैं। Okay, okay, so now filling the blanks with the correct forms of the verb in present continuous tense. Okay, आपको ब्रैकेट में वर्ब दिया है, उसको आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कन्वर्ट करके ब्लैंक्स में लिखना है। Okay, for example Raj and Ankit dash by bus, come दिया है, कम वर्ब है, सो कम का क्या हो जाएगा, कमिंग। ओके, बट राज और अंकित कितने बॉयज है, टू बॉयज है, सो ये सिंगुलर है या प्लूरल है, प्लूरल है, तो प्लूरल है तो क्या आएगा, are. So Raj and Ankit are coming by bus. Okay, Then number one, look the rabbit dash in the garden. Hop का क्या हो जाएगा? H O double P I N G hopping. Why? Because O और पी है, वॉवल प्लस कॉन्सोनेंट है। सो क्या हो जाएगा? H O double P I N G hopping. So क्या है? द रैबिट सिंगुलर है या प्लूरल है? सिंगुलर है, एक ही है रैबिट। सो क्या आएगा? Is. So look at the rabbit is hopping in the garden. Okay, then number two, the boys dash kites. Boys dash kites fly. Fly का क्या हो जाएगा? F L Y I N G flying. और का बॉयज है मतलब सिंगुलर है या प्लूरल है? प्लूरल है। प्लूरल के लिए हम क्या यूज करते हैं? Are. So the boys are flying kites. Okay, we dash under tree sit. तो सिट का क्या हो जाएगा? S I double T N G sitting. And we है तो वी के साथ क्या यूज करते हैं हम? Are, because it is a plural. So we are sitting under the tree. Number four, Kiran dash us chocolate. G I V give है ब्रैकेट, तो क्या होएगा? ई ड्रॉप करना पड़ेगा बिकॉज लास्ट में ई है। So G I V I N G, E drop करके क्या ऐड करना है? I N G. G I V I N G giving. और किरण है मतलब सिंगुलर है, एक ही है, सो क्या आएगा? Is. Kiran is giving us chocolates. Okay, you dash fast. R U N run है तो क्या हो जाएगा? R U double N I N G running, because vowel plus consonant है। सो यू है, यू के साथ क्या आएगा? R, A R E R. So you are running fast. Number six, I dash a horse. Ride, R I D I N G, because E है तो ई ड्रॉप होकर I N G हो जाएगा। सो आई के साथ हमेशा एम आता है, सो लिखो I am riding horse. Seven, mother is shutting the door. Mother dash the door, shut है तो S H U double T आएगा बिकॉज वोवेल प्लस कॉन्सोनेंट है। ओके, सो मदर है वो वन है, सिंगुलर है तो क्या आएगा? Is. So mother is shutting the door. Okay, number eight, those man dash trees. Cut का क्या हो जाएगा? C U double T I N G. Why? Because ये वोवल प्लस कॉन्सोनेंट है।
So those man is, no, those के साथ आर आएगा, ओके। दोज है मतलब वे आदमी, बहुत सारे आदमी है। So those man are cutting the trees, are आएगा, ओके यहाँ। Then number 9, the elephant is, the elephant dash a banana in his mouth. P U T put है तो पुट का क्या हो जाएगा? P U double T I N G, putting. So the elephant, एक एलिफेंट है तो क्या आएगा? Is. The elephant is putting banana into the mouth. Okay. Then number 10, Amar dash behind the door. H I D E है, सो ई ड्रॉप करके क्या हो जाए? H I D I N G, hiding. So Amar एक ही है, सिंगुलर है तो क्या आएगा? Is. Amar is hiding behind the door. फिर number 11, they dash paper boat. M A K E make है तो M A K I N G हो जाएगा, बिकॉज ई है लास्ट में तो ई ड्रॉप हो जाएगा। दे है मतलब प्लूरल है, सो क्या आएगा? Are. So they are making paper boats. Okay, so hope ये आपको जो कॉन्सेप्ट है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का, इसमें आपको अभी वो और कोई डाउट्स नहीं हो गए। अगर होगा then you can ask me any time, but आप प्रॉपरली ये वीडियो देखना, समझना। अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे मैसेज कर देना वॉइस में, या तो मुझे कॉल कर कर पूछ लेना। Okay, okay, now move to your text book on page number 22. In your text book open page number 22. देखिए उसमें एक्टिविटी नंबर 3 है। एक्टिविटी नंबर जो 3 है वो मैं आपको लाइव क्लास में कराऊँगी। ओके, ड्राइंग जो है वो हम लाइव क्लास में करेंगे। अब एक्टिविटी 4 देखिए, ये आपको अपने आप लिखना है, बट मैं आपको क्लू दे देती हूँ। Okay, so activity number 4, you know that we can make a paper boat. आपको पता है कि हम पेपर बोट बना सकते हैं। Now make a list of things that you and your friend can make out of paper. Now आपको एक लिस्ट बनानी है जो आप और आपके फ्रेंड बना सकते हो। आपको दो कॉलम दी है, things that you can make, जो चीज़ आप बना सकते हो, और आपको दूसरी कॉलम दिया है जो चीज़ आपका फ्रेंड बना सकता है। See in that what you can do, पता है अगर आपके कोई फ्रेंड्स है जिसको आप अभी ऑनलाइन में टेलीफोनिक कांटेक्ट में हो, टेलीफोनिक मतलब आप उसे कॉल करके ऐसे कांटेक्ट में हो, तो आप उसे फ़ोन करके भी पूछ सकते हो कि तु-, आप तुमको क्या बनाना आता है। ओके, और अगर नहीं है तो आपको अगर पता हो कि मेरा फ्रेंड को क्या बनाना था तो आप उसमें लिख सकते हो। For example if I say things that you can make, आप क्या बना सकते हो? आई कैन से दैट आप बटरफ्लाई बना सकते हो पेपर से, ओके, देन बटरफ्लाई है, फ्लावर्स है, बटरफ्लाई, फ्लावर्स, पेपर बोट वो भी लिख सकते हो, पेपर बोट है। फिर <clears throat> अपने पता है फ्रॉक्स, किसी किसी को तो फ्रॉक भी बनाना आता है, वो भी लिख सकते हो frog. Then flowers, frog, butterfly, boat, aeroplane, paper का एरोप्लेन भी आप बनाते हो ना, वो भी आपको बनाना आता है, राइट। <clears throat> सो आप लिख सकते हो जो भी आपको पेपर से बनाना आता है, ओके। और अगर आपको पता है कि आपको फ्रेंड को क्या बनाना आता है तो आप आपके वो अपने आप से लिख सकते हो। पर अगर आपको नहीं पता, अगर आप टेलीफोनिक कांटेक्ट में हो तो आप उनको कॉल करके पूछ सकते हो कि तुम पेपर के क्या क्या बनाते हो, तो आप लिख सकते हो, okay. Then comes activity number 5, who said to whom. ये मैंने आपको कराया था ना हु सेड टू हुम, अब अभी आपको ये भी लर्न करना होगा who said to whom, okay. Number 1, but does it really sail, ऐसा किसने पूछा? देखो मैं जब पूछती हूँ ना, कहने का और पूछने का अलग होता है, ओके। वो आप सेंटेंस जब फॉर्म करोगे ना, मैंने तब आपको बताया था, फिर से मैं जब सेंटेंस आएगा ना तब मैं बताऊंगी, okay. So does it really sail, ऐसा किसने पूछा था? ध्रुव ने। और किसको पूछा था? Who said मतलब किसने पूछा या बोला, और टू हुम मतलब किसको, ओके। तो ये किसने पूछा था? ध्रुव ने। और किसको पूछा था? जिया को। Number 2, you will sail my lovely boat, you will sail my lovely boat, ऐसा किसने बोला था कि तुम मेरा लवली बोट है जो सेल कर सकती हो? Yes, you will spoil, sorry, you will spoil my lovely boat, तुम मेरे ये बोट है वो गंदा कर दोगे, ऐसा किसने बोला था? जिया ने। किसको बोला था? ध्रुव को। Yes. Number 3, look at my boat, मेरे बोट को देखो, किसने बोला ऐसा? जिया। और किसको कहा था? चिल्ड्रंस को, जो बाहर अपना बोट चला रहे थे, तब वो क्लैप करते करते बोल रही थी ना, देखो देखो मेरे बोट को देखो, like this, okay. Then fourth, don't worry you shall play with my boat, चिंता मत करो तुम मेरे बोट से खेल सकती हो, ऐसा किसने कहा था? ध्रुव ने। और किससे कहा था? जिया से, ओके।
Okay, now move to activity number six. Activity number six, find words which end with the ed and ing. One example is given for you. आपको कुछ वर्ड्स फाइंड करने हैं स्टोरी से जो ed और ing से एंड होते हैं। एक आपको एग्जाम्पल दिया है। Now read the story again, फिर से आप स्टोरी रीड करो। Then write the wrong, write the words in the following table. और जो भी एंड होता है ed और ing से वो आपको लिखना है। For example S A I L D sailed, G O I N G going. वैसे ही मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं जो आपके स्टोरी में दिया गया है। Okay, A S K D asked, S T O P P D stopped, B O R E D bored, E X I E X C I T D excited, C L O S S E D C L O S E D closed, R U S H E D rushed, S A I L I N G sailing, P L A Y I N G playing, R A I N G raining, R A I N I N G raining, S I T T I N G sitting, S I N G I N G singing और C R E A T I N G creating. Okay, ये वर्ड्स आपको भी टेक्स्ट बुक में नोट डाउन करना है। और फिर उसके नीचे देखो, make five meaningful sentences using this words. आपको जो मैम ने ऊपर वर्ड्स लिखे उसमें से आपको ये वर्ड्स, आप कोई भी वर्ड यूज करके आपको फाइव सेंटेंसेस लिखने हैं। एक ऑलरेडी दिया है, नाउ आपको ओनली फोर सेंटेंस लिखना है। Okay, for example, the boat sailed away into the night. रात को बोट तैर गई, कहाँ तैर गई पता नहीं, बट रात को तैर गई। Number two, I ask few questions to teacher. मैंने थोड़े बहुत क्वेश्चंस पूछे मैडम को। Three, it was raining heavily last night. Last night मतलब लास्ट नाइट, कल की, कल रात को बहुत हेवीली रेन हो रहा था। Number four, I was excited when I heard we are going out. मैं बहुत एक्साइटेड था जब मैंने सुना कि हम बाहर जा रहे हैं। Number five, I was sitting on the bench. मैं बेंच के ऊपर बैठा था। ओके ओके सो आज आपको होमवर्क में क्या करना है? होमवर्क में आपको litho में प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के जो ब्लैंक्स है वो लिखने हैं। And after that text book में आपको एक्टिविटी नंबर फोर करना है, फाइव करना है और एक्टिविटी नंबर सिक्स करना है। ओके डन। सो आपको समझ में आ गया प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में, एक्टिविटी नंबर फोर में क्या करना है, एक्टिविटी नंबर फाइव में क्या है और एक्टिविटी नंबर सिक्स में क्या है। अगर तो भी आपको डाउट हो वीडियो देखने के बाद तो मुझे आप कॉल करके या तो वॉइस मैसेज करके पूछ सकते हो। Okay, so bye bye and have a good day.